हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में CRP of Pyramidical Stop 2020 में जो आपका फिशकल होगा वो कैसा रहेगा सारी बाते इस वीडियो में डिसकस करेंगे जैसे की दोड़ क्या रहेगा हाइड क्या होगी चेस्ट क्या रहेगा दोड़ जो होगी ये क अजा पहुँआगा ये हमरा वाटसभ नमपर है इस वाटसभ नमपर एक ग्रूप बनाय गया है और इस ग्रूप में टेली लाइफ टेस्ट लिया जाता है रात की दश्मा करने के बाद मैं आको वार्टसभ ग्रूब में एड कर दूंगा जहाएँड कर दूंगा जहाँए यहां पर विहार की सभी परिच्छाओं के लिए डिफेंस की सभी परिच्छाओं के लिए और कॉम्टेटिव इक्जाम की परिच्छाओं के लिए लाइक केश्ट लिया जा रहा है तो जल्दी कर यह सव रुपए ज्यादा फीस नहीं है सव रुपए आप में बेकर के बार्स वस्टू निष्ट प्रकार की होगी कहने का मतलब क्या है बहुत विकल्पी है वस्टू निष्ट प्रस्ट जो होते हैं आपके जैसे कि यह कोशन दिया है उसके चार विकल्प दिये हैं तो उन चार विकल्प में आपको एक विकल्प चूस करना होगा तो ऐसे आपकी परिच् परिच्छा सव अंकों की होगी सव अंकों की परिच्छा होगी और एक प्रस्ण आपका एक नंबर का होगा यह आपको ध्यान में रखना है यह आपकि परिच्छा देखिये दो घंटे यानि कि एक घंटा वीस मिनट की होगी परिच्छा की जबधी होगी अब हम बात करते ही कि CRP framework Kub degree भरती 2020 में उम्मृत दौर में चार चरणों में वो चरण काउन काउन से हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं पर्थम चरण की देखिए गाइस पर्थम चरण में आपका UCNC Test इसको बोलते हैं PET ये होगा. दौती चर्ण की बात करते हैं. तो गायव दौती चर्ण देखिए आपका लिखित परिछ्छाँ होगी दौती चर्ण में और 23 चर्ण की बात करते हैं तो 23 चर्ण में Trade-제ド powers and Document Screening होगा आपका 24 चर्ण की बात करते हैं जिसमें आपका Physical Standard Test होता है . जिसको बोलते है PST इसमें सबसे पहले उमेदणद्वर को क्या करना पड़ता है सबसे पहले उमेदणद्वर काoder का इडिनिटिक वेरिफिकेशन होगा उसके बाद उमेदणद्वर का Physical Standard Test आया उजित किया जाएगा जो एमिद्वार फिजट्रेंडर के दो कि ओमिद्वार की निमना निद्वार के निम्लिफिट डाक्योंन्ट्स चेक किये जाएगे, व्लाक्यों वेल, को से हैं कर देखते हैं, ніकर सबसे पहला आपका डाकुमेंट्स होगा जाती प्रमाणपत्र केवल और अच्छी कर्टिगरी के लिए दूसरा हो गया सैच्छी प्रमाणपत्र तीसरा हो गया आयू या फिर जन्म तिति प्रमाणपत्र आपके पास कोई भी हो वो आप ले जा सकते हैं चौधा आपका प्रमाणपत्र रहेगा देखिए डाकुमेंट्स में डिस्चार्च और एक्स्प्रियंस साटिविकेट केवल भूत पूर्व सहिंगों के लिए है अगला जो मारा डाकुमेंट्स रहेगा नो आपजेक्शन साटिविकेट यानि कि सरकारी दक्तरों में कार करन में वाले उमिदारों के लिए है अगला जो मारा लास्ट है वह है EWS साटिवेट तो यह साटिवेट आपको ले जाने है ठीक है देखिए उमिदारों का जो फिजकल इस्टेंडर्ट टेस्ट मेंजर्मेंट इस प्रकार का होगा जिसमें देखिए कद की बात करते हैं सबसे हाइट की बात करते हैं तो देखिए सभी पुरुषों के लिए जो हाइट रहनी है वह है 170 cm पुरुषों के लिए 170 cm हाइट यदी है आपकी तो यह आप जाएं वापे 170 से यदि आपकी कम आ रही है तो आप इस फिजकल स्टेंडर्ट टेस्ट में आप पास नहीं किया जाए माइलाओं के लिए मैलाओं के लिए मायलाओं के लिए από 157 cm है तो यह तो हएक हाइट आपकी मीलाओं की और पुरुषों की अब हम बात करते हैं, निमलिकित उमिद्वारों का कद, हाइट और सीना चेष्ट की माम में छूट, इस प्रकार दे जाएगी, देख लिजे आप लो, सेड्वल टाइम पुरुस उमिद्वारों का कद, 112.5 सेंटी मीटर होना चाहिए, और सेड्वल टाइम महिला उमिद्वारों का कद, 150 सेंटी मीटर होना चाहिए, निकिर इसमें कुछ दिये गए हैं, गड़वाली, कुमावनी, गोरखा, डोंगरा, मराठा, और जो पुरुस उमिद्वारों की हाइट, 165 सेंटी मीटर होनी चाहिए, तथा महिला उमिद्वारों की जो हाइट है, वो 155 सेंटी मीटर होनी चाहिए, और देखिए, और भी कुछ है, सेड्वल ट्राइब पुरुस उमिद्वारों का सीना, 16 सेंटी मीटर बिना पुलाए, और सेंटीमीटर होना चाहिए और सिटुल ट्राइब महिला उमिदारों का सीना नहीं मापा जाएगा और भी कुछ है देख्टे हैं देखें गड़वाली कुमाउनी गुरखा डोंगरा म्राथा जो मिद्वार उमाचल प्रदेश मड़ीपूर नेगाले मिजोरम नागालंड सिक्यम तिरपूरा असम हिमाचल प्रदेश कश्मीर रिजन अंडर उने ट्रेश्ट्री आप जम्मु एंड कश्मी ले लद्दा देखिए प्रूस उम्मधा सिनाज होना चाहिए अटार सेंटीमीटर बिना फुलाएं और फुलाने पर तिरासी सेंटीमीटर होना चाहिए तर्फा महिला उमिद्वारों का सिना नहीं मापाच जाएगा अब बात करते हैं फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट यानिकी पीटी इस उस नवस्था में डिजिक्टायमीटी का आब बगना चाहिए जो मिद्वार फिचल एफिसेंसी टेस्ट कालिफाय नहीं कर पाएंगे उनको आगए की रिकुमेंट प्रोसेस से हटा दिया जाएगा अर्था फेल कर दिया जाएगा देखें का अगला जो आपका फिजिकल एफिसियंसी का जो टेस्ट होगा वो कैसा रहेगा देखें इसमें पुरुस उमिद्वारों के लिए दौड एक पॉइंट शे किलोमेटर दौड दस मिनट में पूरी कर महिला उमिद्वारों के लिए दौड दौड के देखें पुरुस उमिद्वारों के लिए दौड है एक पॉइंट शे किलोमेटर दौड साथ मिनट तीन सेकंड में पूरी करनी होगी महिला उमिद्वारों के लिए दौड जो है 800 मिटर दौड ये 6 मिनट में पूरी करनी हो अब हम बात करते हैं लंबी कूद की यानि कि लाउंग जंप पुरुस उमिदारों के लिए 10 फीट तीन मौके दिये जाएंगे महिला उमिदारों के लिए 6 फीट तीन मौके दिये जाएंगे अब बात करते हैं मुची इकूट की यानि की हाई जम की पुरुस उमिदारों के लिए तीन फिट तीन मौके दिये जाएंगे और देखिए इसके बाद आपकी दुती चरण के परिच्छा होगी लिखित परिच्छा याई की रिटर्न एक्जान तो आज की वीडियो में बस इ सब्सक्राइब होगा उसको भी तब आ लें इस ते आने वे सरी नवी वीडियो नोटिफिकेशन आप सबी लोगों तक असानी से पहुंच जाएंगे मिलते नेश्ट वीडियों साथ जैहिं जावाएं